hello friends, आप सब कैसे हो? आज मैं आपको फोर टक्स ब्लाउज़ बनाना बताऊंगी। ये मैंने अस्तर कपड़ा लिया है, इधर से बंद हिस्सा है। ये देखिए, यहाँ से मैंने मार्किंग कर ली है। यहाँ से मैंने पौने दो इंच लिया है और ये हुक के लिए हमने हुक आई के लिए जगह छोड़ी है, आधा इंच से थोड़ा सा कम है ये। अब हम बैक पार्ट को इस प्रकार से हमें रखना है। आपको अगर बैक पार्ट की कटिंग देखना है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। यहाँ पर मैंने लाइन खींचना भूल गई थी। हमें इस प्रकार से ड्रॉ कर लेना है बैक पार्ट को। अब हम हटा लेंगे बैक पार्ट को। ऊपर से हमें ढाई इंच पे मार्किंग करना है नेक के लिए। नेक की लंबाई छः इंच है, हम साढ़े छः इंच पे मार्किंग करेंगे। आधा इंच इसमें सिलाई का ऐड है। शोल्डर हमारा पौने छः इंच है और आर्मो होल साढ़े पाँच इंच है। अब हम आधा इंच आर्म होल के पास गोलाई देंगे। अब हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। हमें हुक पट्टी की हिस्सा छोड़ देना है और वहाँ से मार्किंग करेंगे साढ़े आठ इंच पर और दो इंच का हम सिलाई के लिए मार्जिन देंगे। ये देखिए इस प्रकार से। अब हम नेक के लिए पौने तीन इंच पे नीचे से मार्किंग करेंगे और राउंड शेप दे देंगे। अब हम यहाँ से तीन इंच पे मार्किंग करेंगे और इधर से भी हम तीन इंच पे मार्किंग करेंगे बेल्ट के लिए नीचे के, और स्केल से हम लाइन खींच लेंगे। और यहाँ से हमें आधा इंच पे मार्किंग करना है ऊपर से। अब हम यहाँ से तीन इंच पे मार्किंग करेंगे।
अब हम यहाँ पीछे से भी आधा इंच ऊपर से मार्किंग करेंगे और लाइन खींच लेंगे। ये देखिए, इंच टेप से आपको मैं मार्किंग करके बताती हूँ। अब हम यहाँ से हम चार इंच पे मार्किंग करेंगे। अब हम यहाँ से पौने तीन इंच पर मार्किंग करेंगे, हमें एक टक्स मिल जाएगा। हम स्केल से भी अच्छे से क्लीन लाइन खींच लेंगे। अब हम हमारा दूसरा वाला टक्स पे मार्किंग करेंगे। अब इस प्रकार से हमें बीच में से इंच टेप को फोल्ड करना है तो हमें सेकंड वाला टक्स भी मिल जाएगा। ये लगभग ढाई इंच का टक्स है हमारा। अब ये दोनों टक्स की दूरी दो इंच है। अब हम यहाँ से पीछे से डेढ़ इंच पे मार्किंग करेंगे तो हमें हमारा थर्ड नंबर का टक्स मिल जाएगा। और हमें जो हमारा सेकंड वाला टक्स है, हमें पौने चार इंच पे मार्किंग करना है। एकदम सीध में दोनों टक्स होने चाहिए और लाइन खींच लेंगे। अब हमें ये फोर्थ नंबर का टक्स की मार्किंग करना है। ये पौने तीन इंच का टक्स है हमारा और हम अब लाइन खींच लेंगे। ये जो नीचे का टक्स है दोनों एक सीध में होना चाहिए। ये भी दो इंच की दूरी है इन दोनों की और ये सवा दो इंच की दूरी है और ये दो इंच के। ये ऊपर से मेन इसी पर ध्यान रखना है हमें इन दोनों का ऐसे। अब हम टक्स को कितना इंच का हमें लगाना है उसकी मार्किंग करेंगे। ये जो हमारा नीचे वाला टक्स है सवा दो इंच का है। अब हम इसे मार्किंग कर लेंगे। और ये वाला एक इंच का है और ये टक्स आधा इंच का है। दोनों साइड से हम मार्किंग कर लेंगे। और ये भी आधा इंच का टक्स है हमारा। अब हम लाइन खींच लेंगे।
अब हम कटिंग कर लेंगे। जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ आपको सेम उसी प्रकार से कटिंग करना है। यहाँ पर हम सात इंच पे मार्किंग करेंगे और दो इंच का मार्जिन रखेंगे। लाइन खींच लेंगे हम, स्केल से लाइन खींच लेंगे। अब हम कटिंग कर लेंगे। अब हम आर्म होल के पास गहराई अभी नहीं देंगे, सिलाई करने के बाद गहराई देंगे हम। अब हम टक्स के ऊपर इस प्रकार से कटिंग कर लेंगे, टक्स लगा देंगे कैंची से, जिससे हमें सिलाई करते वक्त इजी हो। अब हमें दूसरे साइड वाले हिस्से पर भी मार्किंग करना है। देखिए इसमें हल्का सा चौक का निशान है तो हमें डार्क कर लेना है। अब हम इस प्रकार से कटिंग कर लेंगे। ये हमारे नीचे वाले बेल्ट की कटिंग हो चुकी है। आपको दोनों पार्ट्स रखकर बताती हूँ। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको मेरा समझाने का तरीका कैसा लगा, और आपको अगर ये बैक पार्ट की कटिंग देखना है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हो। Thank you.